देश के सबसे प्रमुख रुई उत्पादक राज्य गुजरात में कपास की अच्छी आवक होने से टेक्सटाइल उद्योग को कच्चे माल की अच्छी आपूर्ति होने की उम्मीद है। गुजकॉट एसोसिएशन के आंकड़ों के अनुसार गुजरात की प्रमुख मंडियों में चालू मार्केटिंग सीजन के दौरान 1 अक्टूबर 2023 से 15 जनवरी 2024 के बीच करीब 38 लाख गांठ 170 किलो की प्रत्येक गांठ कपास की आपूर्ति हुई। एसोसिएशन की एक रिपोर्ट के अनुसार पिछले सीजन की तुलना में चालू मार्केटिंग सीजन के दौरान रुई का भाव काफी नीचे रहने के बावजूद गुजरात की मंडियों में रजना औसतन पैंतालीस हजार गांठ कपास की आवक हो रही है, जिससे व्यापारी एवं मिलर्स काफी खुश हैं। उधर राष्ट्रीय स्तर पर प्रमुख मंडियों में 1 अक्टूबर 2023 से 15 जनवरी 2024 के साढ़े तीन महीनों के दौरान कपास की कुल आवक करीब एक दशमलव तीन पाँच करोड़ गांठ पर पहुंच गई। गुजकॉट एसोसिएशन के अनुसार 2023 से 24 के वर्तमान मार्केटिंग सीजन की संपूर्ण अवधि अक्टूबर सितंबर के दौरान गुजरात में मिलिंग प्रेसिंग के लिए लगभग पचासी लाख गांठ कपास का स्टॉक उपलब्ध हो सकता है। अकेले गुजरात की मंडियों में प्रतिदिन औसतन पैंतालीस हजार गांठ कपास पहुंच रही है, जबकि महाराष्ट्र तथा तेलंगाना सहित अन्य प्रमुख उत्पादक प्रांतों में भी इसकी अच्छी आवक हो रही है। पिछले साल ऊंचे दाम के बावजूद उत्पादकों ने भारी मात्रा में और जल्दी जल्दी अपनी कपास बेचने का प्रयास नहीं किया, क्योंकि उन्हें अंतिम समय तक इसकी कीमतों में और तेजी आने की उम्मीद थी, लेकिन इसके विपरीत चालू सीजन के दौरान कीमतों में गिरावट आते देख किसान अपने उत्पाद को बेचने का भरपूर प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि इन्हें आगामी समय में इसका दाम कुछ और नरम पड़ने की आशंका है। गुजकॉट एसोसिएशन के आंकड़ों के अनुसार गुजरात की मंडियों में अच्छी क्वालिटी की कपास का भाव करीब एक हजार चार सौ पचास रुपये प्रति 20 किलो एवं हल्की क्वालिटी के उत्पाद का दाम एक हजार दो सौ पचास रुपये प्रति 20 किलो चल रहा है, जबकि प्रोसेस्ड रुई का मूल्य पचपन हजार रुपये प्रति कैंडी के आसपास चल रहा है। पिछले करीब एक महीने से रुई का भाव इसी स्तर के आसपास स्थिर बना हुआ है। मई 2022 में रुई का भाव तेजी से उछलकर एक दशमलव एक शून्य लाख रुपए प्रति कैंडी के शीर्ष स्तर पर पहुंचा था, जिसके मुकाबले अब इसका दाम घटकर आधा रह गया है। आगे इसमें जोरदार तेजी आने की संभावना कम है। Bureau report, Market Times TV.